अलो फ्रेंड्स मेरे चैनल में आप लोगों का एक बार फिट से स्वागत है आज हम बना दे जा रहे हैं चने की दाल की बर्फी बनाने के लिए मैंने ये दो गहंटे पहले चने की दाल को बिघो के रखा था ये मैंने कुस ड्रै फूरूट्स लिये हैं ये चीनी ली है देश यां अभि हम ने दाल को छॅन लिया अभी हम इसको कपड़े पे निकाल के नुच करोंछ लेंगे बलत ragव ही अ अमें इसको फेल आदेंगे और था पर नखी तृप रोगद पारने को सुख जाए इतने इसको सोह से नाग्यान अ कडाय दाल गया दाल देंगे यह दाल हम इसके अंदर गी में डाल देंगे हमारा घी करम हो गया है अभी हम इसको अच्छे से डाल में डाल को इस घी में अच्छे से बून लेंगे जब तक पूली अच्छे से पूर्करी नहीं बून जाए तब तक हम इसको बूनते रहें हलकी आच पे दाल को इस दो बूँनके क्रिशिपी हो चुकी हैuję अभी हम इसको अलग से निकाल लेंगे एक प्लेट में हमारे दाल esse विदको थंड़ी मैं ऊगई है अभी हम इसको मिक्सी कर लेंगे और सूजी के जैसा बुराता इसका बना लेंगे भी मिक्सी में करें चर्णाज मेरा एक यह दूद चाशनी बनाने लिए मींद किम बटना ही अब ही जाँ है, Yes, कि मूपπम चाशनी या चास्मी गाड़ी या पतली नहीं बनाने है अपने यह देखे फ्रेंट्स दूद में हमारी जो चीनी थी वह मिल गई है अभी हम इसमें डाल देते हैं यह पीसी वी डाल और इसको अच्छे से मिला लेंगे हम अब हम इसको जब तक चलाते रहेंगे जब तक हमारे बर्फी बनने के लाइक यह गोड़ा नहीं हो जाए तब तक हम इसको गेस की आँच को खुल करके इसको कंटीनू चलाते रहेंगे और जो गी हमने रखा था वो भी हम इसके अंदर डाल देंगे अगर आपको गी कम चाहिए तो आप ना डाले और आपको चाहिए तो गी आप डाल सकते हो और इसको हमारे से कटे मिलाते रहेंगे और यह गाड़ी हो जाएगी अभी हमने जो ड्राइफ रूट्स लिये थे व और इसको मिलाते रहेंगे डाड़ा उने तक मिक्स करते रहेंगे यह देखे फ्रेंट्स हमारी जो बर्फी है वो जमने लाइक हो गई है इसका गोल अभी हम गैस को कर देते हैं बंद और इसको एक बार के लिए चला देते हैं अच्छे से और फिर हम एक ठाली में गी लगा और उसमें हम निकाल के बर्फी को जमा देंगे अभी हम इसको थाली में निकाल लेंगे और अच्छे से जमा देंगे थाली के अंदर अभी हम इसको अच्छे से फैला देंगे चमच में थोड़ा सा चमच के घी लगा के और फिर उसी चमच से हम हलके हाथ से इसको ऐसे करके के पूरी थाली में फैला देंगे जितनी मोठी आपको बरफी चीए आप उतनी मोठी पेलालाने ने देलिया हैं यह दिए लिए हम इसको फैला देते हैं और इनको अचछे से तबा देते हैं फिर हम इसको ठंडा होने के लिए 10 या 15 मिनूट तक इसको रख देंगे, यह ठंडा हो जाएगा तब हम इसकी बरफी काटेंगे, इनको भी हम अच्छे से इसमें जमा देते हैं, असे करके, यह देखे, यह देखे, हमारे बरफी जो है वो जम गई है, अभी हमें इनको काट लेते हैं, सेफ आप अपने अकोर्डिंग दे दीजी इसको, छोटी या बड़ी, हमारे जो बरफी है, वो बनके तयार हो गई है, अभी हम इनको निकाल लेते हैं, एक-एक करके, यह देखे, बड़ी आसानी से निकल रही है, अगर आपकी ज़्यादा बरफी ज़्यादा जम गई हो, तो आप दो मिनिट के लिए इसको गैस पर रख दीजिए, तो यह नीचे से गी लगा हुआ है, थाली में, तो यह राम से निकल जाएगी, इसे करके, यह देखे, प्रेंट्स हमारी चने की दाल की बरफी बनके तियार होगी है, यह बहुती सौफ्ट और बहुती अच्छी बनी है, तुहार का मौसम आ रहा है, भी दिपावली आ रही है, तो आप सब लोग बनाईए दाल की बरफी, और खाईए, और अपने कमेंट्स मेरे मेरे को कैसी लगी, और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, धन्यवाद फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में,